हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ, मेरे बच्चे भी बहुत अच्छे हैं। और यहाँ मैं तैयार हो चुकी हूँ और बिल्कुल मुझे जाना है अभी मिस्त्री को लेने के लिए। तो यहाँ मैं चूड़ियाँ अपनी दिखा रही थी जो मम्मी मेरी लेके आई है मेरे लिए। तो आज मैंने चेंज किया है और सूट भी मैंने चेंज किया है, बहुत टाइम के बाद मैं पहन के आई हूँ ये सूट अपनी वीडियो पे पहली बार। ये स्नैपडील से मैंने लिया था और काफ़ी अच्छा इसका फैब्रिक है, आप चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं स्नैपडील पे। और उसके उस वहीं से मैं चीज़ें मंगाती हूँ तो काफ़ी अच्छा मुझे मिल जाता है वहाँ से। और ये मैंने मतलब इसमें प्लाजो दिया है जो काफ़ी अच्छा वही मैं दिखा रही थी। और तो इसके अंदर मैंने वुलन लेगिंग्स पहना हुआ है। और कहने का मतलब कि अभी बहुत ज़्यादा ठंडी नहीं है और इसके ऊपर स्वेटर पहन लूँगी मैं। तो बस वही दिखा रही थी। इसका फैब्रिक बहुत अच्छा है और इसका मतलब इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी है, बहुत ही अच्छी है। इसका आस्तीन भी बहुत अच्छा है, मतलब हर एक चीज़ परफेक्ट। इसका कलर, इसका ये हो सकता है आपको ना पसंद आए कलर, और आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कि कैसा लगा आपको ये सूट। और इसके साथ मैंने दो और मंगाया था तो वो मैं दिखाऊंगी किस दिन आपको। और यहाँ मैं काफ़ी कुछ बोल रही थी, लेकिन जब मैं बोलने लगी जो फिर मैंने आवाज़ सुनी तो वहाँ इधर उधर से आवाज़ बहुत आ रही थी, अभी भी आ रही कोई ट्रेन की आवाज़। हमेशा कुछ ना कुछ ऐसी आवाज़ें आ जाती हैं जिसकी वजह से गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ मैं फाइव टाइम वॉइस डाल रही हूँ, इसमें भी बहुत सारी गड़बड़ें हो रही हैं, लेकिन क्या कर सकती हूँ मैं। तो चलिए अभी मुझे बनाना है चावल दाल, दाल बन चुकी है, चावल बनाना है, सब्ज़ी रोटी सुबह ही बन जाती है, तो वही सुबह वाली सब्ज़ी हम लोग खाएंगे खाने में, दोपहर के खाने में। तो यहाँ मैंने सारा काम ख़त्म कर लिया है, जैसे देख रहे होंगे बर्तन मैंने धुल लिया है, इसमें टब में मैंने सारे बर्तन रख दिए हैं और किचन भी लगभग साफ़ कर लिया है। यहाँ मैं सोच रही थी कि कुछ अलग करूँ लेकिन नहीं हो पाया। और यहाँ केटली में पानी गर्म हो चुकी है, दाल में मैं डाल दूँगी और दाल थोड़ी सी वो हो गई है। मुझे लग रहा था तब तक चाय पी लेती हूँ, लेकिन नहीं, टाइम हो चुका है, मुझे जाना ही है। और फिर हो गया यहाँ पे। और ये मैं बाल दिखा रही थी आपको, और बाल मेरे बताइएगा कैसा लग रहा है। मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि ये सिल्की सिल्की हो गया है, क्योंकि मैंने इधर दो बार मेहंदी मैंने लगाया बाल में और हफ्ते में, और उसमें मैंने डाला था कि वो आंवला पाउडर और मेथी पाउडर, जिससे कि बाल भी आ रहे हैं मेरे, जो यहाँ के बाल मेरे ख़त्म हो चुके थे वो बेबी हेयर मेरे थोड़े थोड़े आ रहे हैं और वहाँ से थोड़ा सा सफ़ेद भी हो गया है।
तो उसमें लगाऊँगी मैं। वैसे जैसे कहते हैं कि बेबी हेयर आ रहे हैं तो वो वाइट वाइट ही आ रहे हैं। तो कोई बात नहीं, उसको मैं देखती हूँ क्या करती हूँ और बताइएगा आपको कि मेरा बाल कैसा लगा। ये चावल चढ़ चुका था, चावल बन चुका था, उसको मैं लेके आ गई थी। अभी शाम का टाइम है ये, तीन तीन बजे के, तीन बज रहा है इस समय और मैं बार बार ये सूट दिखा रही थी आपको। और ये है चोरी का मनी प्लांट जो मैं चुरा के लाई थी। कहते हैं लोग चोरी का मनी प्लांट काफ़ी अच्छा होता है तो देखती हूँ मेरे साथ क्या अच्छा होता है। और यहाँ मैंने लगा दिया है, इसमें कुछ ये वाला पौधा लगा हुआ है तो ये पानी में मैंने लगाया हुआ है और ये अच्छे से इसका नाम नहीं मुझे याद आ रहा है और दो पत्तियाँ इसमें दे चुकी है। और ये देखिए यहाँ पे एक रूट है इसका और दो पत्तियाँ ही हैं, इसको मैंने धुल के अच्छे तरीके से लगा दिया। जहाँ मैं गई थी थ्रेडिंग बनवाने के लिए, वहाँ पे वो पार्लर वाली थी नहीं तो मुझे ये दिखा तो मैंने इसे तोड़ लिया अपने लिए। और ये है मेरा जो कुकुम्बर सीड्स मैंने लगाया था, उसका अपडेट दे रही हूँ ताकि आपको भी पता चल जाए। डे बाई डे मैं रोज़ देती रहूँगी कि कितने दिनों में ये निकला और ये आज दूसरा दिन है। तो इसके पहले वीडियो मैंने डाला हुआ है, आप देख सकते हैं वहाँ जाके जो पहली बार है इस चैनल पे, वो मुझे सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देंगे जिससे कि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और तो फिर अभी इसमें कोई हरकत नहीं है, इसे मैं क्या करूँगी ढक के रख दूँगी और भिंडी के पौधे भी लगाऊँगी अब आज लगाऊँगी ज़रूर से। और ये है आ, मेरे पौधे कुछ मैंने यहाँ पे रखे, ये मेरे स्नैक प्लांट चूहे खा रहे हैं, समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। और ये प्लांट इसमें भी और छोटे छोटे पत्ते आने लगे हैं, ये मैंने लगाया था पिछले वीडियो में, मैंने दिखाया इसको लगा के, तो ये ये अच्छे हो गए हैं। उसमें ख़राब हो रहे थे, मिट्टी चेंज कर दिए तो ये ठीक हो रहे हैं। ये स्नैक प्लांट है लंबा वाला। और फिर उसके बाद से शाम खाना वाना खाने के बाद से थोड़ी देर में आराम करने लगी थी। उसके बाद से यहाँ पे शाम के साढ़े पाँच हो रहे हैं तो मैंने कहा चलो चाय बना लेते हैं। तो बस वही मैं चाय बना रही थी और चाय बनाने के साथ साथ मैं एक चीज़ और आपको बताना चाह रही थी, जो चीनी वाली मिठाई होते हैं उसका यू, चीनी वाली मिठाई का यूज़ कैसे करते हैं हम लोग, कि जैसे कभी कभी होता है ज़्यादा मात्रा में आ जाता है वो दीपावली में जो आते हैं तो उसको हम लोग क्या करते हैं कि चीनी के बर्तन मतलब जो डिब्बे होते हैं उसमें हम जैसे तोड़ के रख लेते हैं ताकि वो चाय में यूज़ हो जाए। तो काफ़ी अच्छा रहता है ये, उसका यूज़ हो जाता है बहुत अच्छे से, आप भी कर सकते हैं इस तरीके से। कभी कभी समझ में नहीं आता है तो चीज़ों का यूज़ हो जाता है। और मेरे दिखाने का यही मतलब था कि हो सकता कि आपको इससे कुछ बेनिफिट मतलब लाभ मिले।
आ, तो चलिए फिर चाय में डाली, चाय में चीनी मैं लास्ट में डालती हूँ, क्योंकि चाय में चीनी ज़्यादा देर खौलने से वो नुकसान करता है और लास्ट में मैं कभी कभी भूल भी जाती हूँ चीनी डालना। और जब मैं चाय लेके बैठ जाती हूँ तो मुझे याद आता है कि चीनी नहीं पड़ी है तो पी लेती हूँ वैसे ही। फिर कौन जाए लेने चीनी, अगर बच्चे होते हैं तो कह देते हैं यहाँ चाय छन चुकी हो और बच्चे भी किचन में कुछ ना कुछ हमेशा करते रहते हैं, जिससे किचन थोड़ा सा वो हुआ रहता है, पानी जैसे गिरा हुआ है। तो चलिए यहाँ मैं चाय रख दिया किनारे और अब मैं जलाऊँगी शाम के दिए भगवान जी को। तो दिया मैंने जला दिया है, तो आप भी मत्था टेक लीजिए भगवान के पास। <laughs> और जो है कि ये धूप बत्ती बहुत ही अच्छा है, बहुत ही शाम के टाइम में मैं जलाती हूँ, काफ़ी अच्छा माहौल हो जाता है, मतलब पूरे घर में इसकी, इसका जो धुआँ लगता है और एक अच्छी सी भीनी भीनी सी खुशबू रहती है, तो काफ़ी अच्छा महसूस होता है। और तो मतलब बहुत ही अच्छा लगता है ये, और आप भी जलाइएगा, आपको भी अच्छा लगेगा। तो बस सब लोग कुछ धुआँ देते हैं, मैं इसका धुआँ करती हूँ और ये पूरे घर में मेरे बहुत ही एक अच्छी सी सुगंध देता है। एक जगह जला के रख देती हूँ मैं और घंटी मैंने बजा दिया है, भगवान जी को उठा दिया। तो चलिए फिर यहाँ उसके बाद चलते हैं कमरे में और आ गई मैं यहाँ पे टीवी वाले कमरे में। और ये है मेरा फ़ैन जो मैं चाय के साथ इंजॉय करूँगी। तो चलिए आप भी चाय पी लीजिए, आइए। और ये सृष्टि हस्बैंड नीचे चले गए चाय लेके और उसके बाद से यहाँ सृष्टि है सामने जो है यूट्यूब पे कुछ ना कुछ देखती रहती हैं, वो जो पेट एनिमल का ही देखती रहती है। इसने भी कहा कि मैं भी अब चैनल बनाऊँगी अपना, अपने पेट का डालूँगी। तो देखती हूँ कब वो शुरू करती है। और मैं शाम तक का ही डालने वाली थी, लेकिन फिर शाम को पनीर आ गया तो मैंने कहा कि चलो ये, मैंने नहीं कहा, सृष्टि ने कहा मम्मी ये वाला रेसिपी डालो अपने उस पर। तो बस मैं वही था, मटर छील के रख लिया, पनीर कट कर लिया, यहाँ टमाटर और प्याज, टोमेटो और अनियन, कोरिएंडर लीव्स, सारी चीज़ों मैंने कट कर ली है। और यहाँ है गार्लिक, जिंजर और चिली, जो चार के अराउंड मिर्चा हम लोग थोड़ा कम ही खाते हैं, अभी लाल मिर्च भी पड़ेगा उसमें। तो एक इंची के लगभग अदरक का टुकड़ा था, तीन चार कलियाँ लहसुन की, तीन तीन चार नहीं तो दस पंद्रह था। और ये है आ, वो क्या कहते हैं पाउडर है, मैगी मसाला है, जिसे आधा चम्मच में डालूँगी। यहाँ तेल मैंने गरम कर लिया, उसमें मैंने डाला है तेज़पत्ता। और तेज़पत्ता तेज़पत्ता डालने के पहले मैं उसे वॉश कर लेती हूँ और पोंछ लेती हूँ, तब डालती हूँ, क्योंकि उस पर थोड़ी मिट्टी जमी होती है, कभी-कभी होता है कि बाहर से आता है वो तोड़ के, तो वो होता है। तो आप भी ऐसे कर सकते हैं, कर लीजिएगा, क्योंकि वो अच्छा रहता है कि साफ़ साफ़ रहता है। डाल लिया सारी चीज़ें जितनी कटिंग वाली चीज़ें हैं मैंने डाल दी हैं इसमें। आ, तो बस ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा, इसमें नमक डालूँगी मैं, और थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा तो बस मैं इसमें डा इसको फिर ठंडा होने के बाद से इसको मैं वो कर दूँगी, मिक्सर में पीस लूँगी, जिसे आप कहते हैं ग्राइंड कर लूँगी। और हम लोग मस्टर्ड ऑयल ही प्रेफर करते हैं, क्योंकि वो हमारे घर में उसी में खाना बनता है और किसी चीज़ को किसी ऑयल में नहीं। या आप चाहते, चाहें तो घी में बना सकते हैं, देसी घी में, और नहीं तो रिफाइंड ऑयल में। तो ये सब नहीं होता, ये है मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है ये दोबारा से कढ़ाई में, ये गर्म हो रहा है, इसमें डालूँगी एक तेज़पत्ता जो मैंने वॉश करके रख लिया है और उसे मैं पोंछ दूँगी। तो और ये मसाले मेरे पिस चुके हैं, ये देखिए ये पानी लगा हुआ दिख रहा होगा आपको। और तो हो सकता है मेरे वीडियो पूरे देखा करिएगी, जिससे तो छोटी छोटी चीज़ें होती है, हो सकता है आपको ना पता हो, जिससे आपको लाभ मिले। तो बस ये मेरे दिखाने का यही मतलब था। और मेरे वीडियो बहुत मेहनत से बनाती हूँ, कृपया करके आप लोग फुल वॉच किया करिए। और ये है मसाले मैंने डाल दिया है और मैं थोड़ा सा मसाला मेरा अच्छे से भुन जाने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी हल्दी और जीरा, काली मिर्च पाउडर, बस यही दो चीज़ें डालूँगी। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और लाल मिर्च सिर्फ कलर आने के लिए, थोड़ा सा तीखापन बढ़ाने के लिए। अदरवाइज इसमें आप वो डाल सकते हैं अरे दूध की मलाई और ये क्या कहते हैं बाद काजू, जल्दी से बोल ही नहीं पाती हूँ मैं, काजू। तो वो दोनों चीज़ था मेरे पास, बाद में मुझे याद आया। बस ऐसी ही सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनती है, कोई ज़रूरत नहीं है सारी चीज़ें डालने की, जितनी हो उतनी डाल डाल दो, बस कम चीज़ों में ही बनाओ तो अच्छी बनती है। और काफ़ी सुंदर कलर आ रहा है ये। मैं इसे ढक दूँगी और ढकने के बाद से यहाँ आ गई हूँ। आप ये मैगी मसाला लास्ट में डालूँगी, आधा चम्मच के लगभग। तो मैंने डाल दिया आधा चम्मच और तो ये अच्छी तरीके से तैयार हो गया है मेरा। और चलिए इसमें मैं डाल देती हूँ कट किया हुआ पनीर। और पनीर मैंने डाल दिया है, इसमें डाल दूँगी वही धनिया जो पत्ता जो मैंने काटा था और इसे मैं ढक दूँगी और थोड़ी देर पानी छोड़ेगा, उसके बाद एक बार मैं चलाऊँगी, हो गया मेरा। अब मुश्किल से आठ से दस मिनट लगता है इस सब्ज़ी को तैयार करने में। तो चलिए रात का मेरा डिनर तैयार हो गया है और आइए आप लोग भी इंजॉय करें। तो इसके साथ आप पूड़ी बना सकते हैं या पराठा बना सकते हैं। तो हमारे घर तो रोटी ही खाते हैं, मतलब हम लोग कभी कभार पूड़ी बना लेते हैं इसके साथ, लेकिन अभी बच्चे कह रहे थे नहीं हम लोग रोटी ही खाएंगे और हस्बैंड भी रोटी ही खाते हैं, तो रोटी हमने बना लिया है। तो चलिए आपको वीडियो मेरा कैसा लगा आप ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वैसे तो आप लोग बहुत अच्छे अच्छे कमेंट डालते हैं तो अच्छा लगता है, मोटिवेट हो जाती हूँ इससे, और बच्चे भी पढ़ते हैं तो उनको भी अच्छा लगता है। तो चलिए फिर thank you for watching my video.